हेलो स्टुडेंट्स वेलकम तुमा यूट्यूब चैनल तो आज हम सीखने वाले हैं रूल्स ऑफ साइंस याने की चिन्नों के नियम प्लस माइनस माइनस प्लस माइनस जो भी होते हैं रूल्स वो सारे हम एग्जामपल की मदर से सीखेंगे आप किसी क्लास में पढ़ रहे आपको चिन्नों का नॉलेज फॉच ज़रूरी है क्योंकि माइनस प्लस में हमेंसा कन्फूजन रहता है इसलिए वीडियो बनाई जा रही है आज के बाद आपको कन्फूजन नहीं होगा तो आसा है आप वीडियो के अंतब बने रहेंगे कुछ सीखने की कोसिस करेंगे तो प्लस होता है वाला दोनों को हमने क्या कर देना है प्लस कर देना है जोड़ देना है अगर दोनों माइनस की हैं तब भी उनको प्लस कर देंगे ठीक है एक माइनस एक प्लस तो माइनस एक प्लस एक माइनस माइनस पहले आए या बाद में आए दोनों में से एक भी माइनस है है देखो मैनस पलस का मानस प्लस मानस का मानस यानि Avatar पहले आए या बागमाज मैं मैनशी होना है यहीं अब इन सभी कंडिशन में क्या होता है चिन हमेशा बड़ी संख्या का लगाया जाता है अब मैं example के सास्स बताऊंगा आपको ध्यान देखो, माइनस प्लस का माइनस. प्लस-िक का माइनस. याँने की मैनस पहले आये या बाज में आये, वो मैइनस ही हो ना है. लेकिन इन सभी गंडिशन में क्या होता है? चिन हमेशा बड़ी संख्या का लगाया जाता है. अब मैं example के साथ बताऊंगा आपको ध्यान देना पहले में tool first का ले रहा हूँ ठीक है तो plus plus का plus ये तो आपको सब को ही पता है 6 plus 3 इसके आगे कोई sign नहीं तो plus माना जाता है तो ये plus 6 plus 3 याने कि ये हो जाएगा 9 और ये भी plus का रहेगा लगाने की ज़रुत नहीं पड़ती ह है 6 plus 3 9 ये plus का rule तो आपको सब को पता है कि plus plus हैं दोनों तो plus ही करने हैं तो देखो जैसे 10 plus 20 ये होगा 30 या 30 plus 10 plus 20 is equal to 30 40 60 इस तरीके से सारे plus के हैं तो plus ही कर लेंगे लेकिन इसके अलावा बच्चों अगर हमारे पास अब दूसरा rule आता है ध्याम देना दोनों minus के हैं जैस है minus 2 minus 3 दोनों minus के हैं तो इससी में क्या होता है minus minus का plus होता है minus minus का plus होता है ये दोनों plus हो जाएंगे 3 और 2 ये 5 आजाएगे यह यहाँ पे लेकिन याद रखना हमेशा दो negative number यानay कि दो negative integers हैं अगर वो जूड रहे हैं जूड तो जाएंगे minus minus का plus हो जाएग लेकिन sign हमेसा माइनस का ही आएगा, क्यों? क्योंकि दू निग्विटिव पॉजिटिव कैसे बन सकते हैं? प्लस तो हो जाएंगे हो, लेकिन साहिन अमें सा माइनस का ही आएगा हम पे ठीक है? और वैसे भी चिन बड़ी संख्या का आता है, तो चिन में से बड़ी कौन थी? तीन थी, तो माइनस का ही आया, देख लो एक और एक्जामपल लेते हैं, माइनस वन, माइनस टू, माइनस थ्री तो ये तीनों माइनस के हैं, सारे माइनस के हैं तो ये सारे जू जाते हैं एक साथ लेकिन sign last में minus का ही आएगा आप उनको plus तो कर दोगे लेकिन sign last में क्या आएगा minus का ही आएगा 3, 4, 5, 6 आरा रहा है को समज में जब minus की sign क्यांए plus होती है plus तो कर लेते हैं उनको लेकिन sign last में minus का ही लगाते हैं ठीक है बच चलो अब देखिए कुछ और example हमने tool number 3 और 4 के लिए ये आपके लिए ज़्यादा important है, यहाँ बच्चे confusion रहते हैं हमेशा देखिए 1 minus की है, 1 plus की है तो minus हुझाता है, देखो minus 10 plus 20 1 minus 1 plus क्या बोला, minus करना है minus plus का minus करना है 20 में से 10 minus कर लो 20 में से 10 minus कर लिए तो 10 हुग गया अब अभी मैंने क्या बोला था, sign तो हमेशा बड़ी संक्या का आता है तो इन में से बड़ा कौन है, plus का है तो इसका sign plus का आएगा, आप लगाना चाहो तो लगा दो, यह तो 10 इसका answer है, एक और example ले लेते है, minus 5 plus 3 एक minus का है एक plus का है, minus plus का, minus याने कि घटेगा, तो 5 में से 3 गया, याने 5 में से 3 गया 2 बच जाएगा, लेकिन sign हमेशा बड़ी संक्यागा, इन दोनों में से बड़ा कौन है, 5 है, और इसका sign minus का है, इसलिए यहाँ पर sign जो है, minus का आएगा, ठीक है बच चलो आगे देख ले, कुछ और एक्जाम पर लेते है minus 6 plus 10 एक minus का एक plus का, minus plus का minus घटेगा, 10 में से 6 गया, 4 बच गया लेकिन बड़ा जो number है, उसका sign plus का है, तो यहाँ पर plus का आएगा, plus लगाना चाहो तो ठीक है, नहीं तो plus का ही माना जाता है कुछ sound में आ रहा है, पर चलो तो आगे देख ले, tool number 4 ध्यान देना plus minus, पहला plus का दूसरा minus का तो plus minus का, minus होता है plus minus का minus, minus कर लो 10 में से 6 गया, 4 बड़ा कौन है, इन में से बड़ा कौन है, 10 है न तो इसका चिन क्या है, plus तो यहाँ पे भी plus आएगा, तो plus लगाने के आपको जरूरत नहीं होती है दूसरा, जिससे 10 minus 12 इसका plus है, इसका minus है तो plus minus का minus घठाना है आपको 12 में से 10 गया, 2 बचा लेकिन चिन इन में से बड़ी संख्या का आएगा बड़ा कौन है, 12, उसका minus का है तो minus में आगवर minus लगाना जरूरी होता है तो कुछ और example लेते हैं, बच्चों जिसमें plus minus minus plus बहुत सारे आते हों ध्यान देना, अब लेते हैं कुछ example, यह rule तो मैंने आपको killer कर दिया, ठीक है, कुछ जैसे मैं ले ले ले, minus 5 plus 2, minus 6 plus 10, इसको कैसे करोगे आप जल्दी से करना है आपको कैसे करोगे आप इसको, तो इसमें क्या करते हैं जो plus के होते हैं, उनको पहले जोड देते हैं फिर minus के जोड देते हैं और last में minus कर देते हैं पहले प्लस वाले जोड़ने, तो प्लस का एक ये है, एक ये है, इसको जोड़ जाएंगे, 10 और 2 कितना होगे, 12, इसको जोड़ के लिखती है, तो इसके आगे प्लस लगाना चाहते हैं, और नहीं लगाना चाहते हैं, तो प्लस आगे प्लस लगाने की जोड़त नहीं पड़ जाएगा वन बचेगा वह भी बढ़ी संक्या प्लस के तो प्लस का बचेगा ठीक है बच चलो अभी देखिए आप बहुत बड़ी एक बढ़ा ओपरेशन देता हूं आपको एक बड़ी संक्रिया देता हूं कि जिसमें आपको बहुत सारे मिलेंगे हम जल्दी सिदे कॉल सॉल करेंगे अब आप सोचोगे इतना बड़ा कैसे सौल करें फाद इसे प्लस के जोड़ तो पहले एक साथ 20 23 26 28 जल्दी से हो जाता है यहोगे प्लस के सारे जोड़ दे 28 आम माइनस वालों को जोड़ दो मैनस 5 11 11 और 10 21 और 23 मैनस क्यों गए 23 प्लस के 28 थे इन में और मैनस के 23 थे अब प्लस मैनस का होता है मैनस याने कि 28 में से 23 गया तो क्या बच्चे आपके पास 5 बच्चे इन में से बड़ा कौन है प्लस का तो चिन क्या हैगा प्लस का प्लस लगाने की ज़रत नहीं होती है यह आपको पता है वो प्लस का ही माना जाता है तो बज्चों इस तरीके से इनको करते हैं इंटू में देख लीजिए आप याने की मल्टिप्लाइर में क्या होता है अगर एक मैनस का है और दूसरा भी मैनस का आता है तो मैनस मैनस का प्लस हो जाएगा और थ्री टूजा शिक्स तो यह प्लस शिक्स आएगा प्लस लगाना चाओ ठीक नहीं तो शिक्स इसका आंसर बोल जाएगा लेकिन एक मैनस का है और दूसरा प्लस का है इसके कोई साइन नहीं तो प्लस माना जाएगा तो minus plus का, minus आएगा, और पहले आप sign लगाओगे, फिर into करेगो, 3 to just 6, ठीक है बच्चों, तो मैं आपको कुछ example देता हूँ, आप करके बताओगे मिरेको इस cancer कितना आता है, ठीक है, जल्दी से comment box में लिखोगे आप, ठीक है, मैंने आपको कुछ example दे रहा हूँ, तो आपको भी करने हैं, और comment box में बताने हैं, कितना आएगा, ठीक है, minus 5, जल्दी से करना है, जैसे मैंने किया, plus 6, plus 10, minus 4, इसका कितना answer आएगा, ठीक है, दूसरा, minus 5 into minus 8, इसका कितना आएगा, तीसरा है, मैनस 2 into 4 इसका कितना आएगा ठीक है बच्चों इसके लावा एक और example है मैनस 100 प्लस 1000 इसका कितना आएगा ये आपको बताना है तो आपको ये वीडियो अगर अच्छी लगी तो प्लीज लाइक सेर कर लीजिए इससे भी अच्छी वीडियो लेकर आता रहूँगा ये अभी calculation हम सीख रहे हैं यानि simplification सीख रहे हैं इसके बाद मैं board mask रिकाऊंगा अगली वीडियो में तो अगर आपको कुछ सीखता है तो प्ली चैनल को subscribe कर लीजिए आज के लिए तना ही पहने बार